तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट और मुह में जाते ही घुल जाने वाली बहुत ही ज्यादा मज़ेदार हलवाई जैसी कोकोनट मलाई बर्फी की रिसिपी इसे हम ताजी नारियल से बना के तयार करेंगे यह मिठाई इजली ब समझ में आ रहा हुआ कितना सॉफ्ट बनके तयार हुआ है बिल्कुल मुह में जाते ही घुल जाने वाली मिठाई बनके तयार हुई है इसका टेक्शर देखिए कितने दानेदार बनके तयार हुआ है बिल्कुल हलवाई जैसे दानेदार ये बर्फी बनके तयार हुई है व ज्यादा टाइम भी ने लगता है तो चलने रिसीपी बनाना शुरू करते हैं और उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ज्यादा ज्यादा शियर करना और अगर हमाई चाहिए पर नए है तो यह से सब्सक्राइब करिएगा तो इस रिसीपी क मारना तिंचार टुकड़े में बढ़ जागा इस तरह निकल जागा देखी मैंने से निकाल लिया और इसे मैंने अच्छे से वाश कर लिया है अब इसका क्या करना है ब्राउन वाला पार्ट निकाल लेना है बरफी बनाने के लिए ब्राउन पार्ट आप जरूर निकाल लि निकाल लें, यह ने इसे तरह निकालर लिया है me, मै निकालूर लिया तुम है गूत क Lex पथर पतले slice काट लिया है सारे नारियल के अब यहां पेक मिक्सी जा लेगे यहां पे छोटा आले मिक्सी जा लिया जो जटनी वाला रहता है दोस्तों इसमें थोड़ा थोड़ा डाल के इसको ड्राय पीसेंगे इसमें पानी नहीं डालना है इसका डस्त तैयार करना है फाइ कप यह काटोरी घर का कोई मेजर्मेंट के लिए सेट कर लेना अन्नाप के बनाओगे इसमें पर्फेक्ट बनके तयार होगा देखिए इसी तरह सिकंड बैज भी इसमें ड्राय डस्त तयार हो गया है इसी कप में डालेंगे अगर आप नाप के बनाओगी नहीं पहली दफा अब गैस के तरफ चलेंगे यहां पे धीमी आज पे यहां पे मैंने कडाही चुड़ाया दोस्तों और वही कप से नाप के इसी कप से आज सारा मेजर्मेंट में करूंगी दोस्तों इदम परफिक्ट हलवाई जैसी दानेदार बरफी बनके तयार हुई थी दोस्तों बलकि ह अलवाई से भी ज्यादा मज़दार बनके तयार होगी आप इसी तरह करना मैंने एक कप डाला यहां पर धीमी आज रखना और बाकी दो कप इस प्लेट पे था सारे को डाल देना है और धीमी आज रखना धीमी आज पे इसका मॉस्चर सुखाएंगे दोस्तों तोस्तों मॉ कलर भी चेंज नहीं हुआ अब इसको मैंने एक प्लेट पे निकाल लिया और फिर वही कप से उसी कड़ाई में दो कप यहां पर दूद डालेंगे दो कप में डालनी हूं नॉर्मल दूद है दोस्तों यहां पर बॉयल लाना है हलका सो बॉयल आ जागा दोस्तों अब यहां तो थोड़ा कम भी कर सकते हो अड़ डालने के बाद 2-3 नट इसको अच्छे से बॉयल लेना यहीं दो कप से 1.5 कप दूद जब हो जाएगा दोस्तों तो यहां पर जो कोकोनट डुस्ट मैंने रखा था हलका सा इसको बून के रखा था इसकी अंदर डाल देना है अच्छे से ये soft हो जाएगा तो देखिए दोस्तों ये अच्छे से soft हो गया है अब यहां पर क्या करें गें यहां पर main cheese एक cheese डालेंगे दोस्तों जब मैं coconut मलाय बर्फी बना रही हूं तो यहां मलाई तो पड़ेगा है, यहाँ पर उसी कब से नाप कि मैं एक कब मलाई ले रही हूँ, यह वही मलाई है, जो दूद हम खुलाते हैं ने दोस्तों, जो उपर जम जाती ही वही, अत्ताजा मलाई डालना, जादे दिन का मलाई मत डालना ना, तो हमारी मिठाए खराब हो जाए है दोस्तों अधम सोफल बल्कुल बटर की तरह सोफ़ट होगा, मुह में जाते ही घुल जाने अवहला होगा, इसी तरह से यहाँ पर 5-6 मिनट में जालना घाला-ट पानी, चोड़ा था है, अच्छे सब्ढ़ आए, चोड़ने लगा है, कड़ा ते ओसा ओढ़ना लगांती जाले और यक दो पूरा मत डालना थोड़ा थोड़ा करके डालना या पहले ही दूद में घृफोल के डालना यह इसको चछण चान के डालना मैं थोड़ा थोड़ा डौरा डाला है मैंने एक कप डाला है दोस्तों ये ढालने से एदम मावला टेक्च्चर आएगा दम बिल्कुल मावाल जो मैलाइ दिया था मैंने वो घी का काम करेगा दोस्तों इसमें घी नहीं पढ़ाया यहाँ पे फिर मैंने दूसरा कप ले लिया है दोस्तो दूसरा कप से भी थोड़ा-थोड़ा करके milk powder डालेंगे यानि मैंने दो कप इसमें milk powder डाला है ध्यान रखना दोस्तो दो का आप चाहो तो एक कप से भी काम चला सकते हो लेकिन मैंने दो कप डाला था इसका टेस्ट मत पूछे दोस्तो बहुत ही ज्यादा मज़ेदार हुआ था अब यहां पर इसको अच्छे से इसको mix कर देना है कि जो मैंने milk powder डाला है उसका लंस भी होगा उसको अच्छे से मिला देना है और जो मैंने मलाई डाला है अगर दोस्तो आपको मलाई पसंद ना हो आप मलाई के जगह दो चमच घी भी डाल सकते हो अगर वो नह रहे तो आप क्रीम आता है वो भी डाल सकते हो और वैसे तो मलाई सबके घर में रहता है आप डाल सकते हो अराम से मलाई जो मैंने डाला है यहां पर 3-3 दोस्तों यह पर अच्छ से अच्छ होच्छ का लिया है यह अब तो यहां पर घ्याया है गैस ज00 स teraz चोटी चमच यहां पर सब्स्यार के त्यादा यहां पर गयस पन कर दिया European चाहि करेश कैँ में मिस हाते आउट कराना था सकुछा ह। कर दोस्तके बाट डाया टोट ब्रत मतनें 500 नग को घंथ करना ते करना तो नगा रहारा है चलाने के लिए यहां एक प्लेट ले लेना उसको मैंने ग्रीस कर लिया एक पटर पेपर लगा लिया आप चाहो तो घी से ग्रीस कर लेना इसके ओपर केरफुली डाले तुरुद गरम गरम नहीं डालना हलका ठंडा हो जहीं हलका गुन-गुना रहे तो धियान रखना इस बात का इसको डाल दोस्को ढ़िए कचे नारिल कलोड बरफी बनाया है आप चाहो तो डिसी केट my डेस कोकोनेट डस्ट अटा नहीं क alga बना सकते हैं लिध कि इसके अंदर डालना कबाद बेलन से इस तरह कर लेना दोस्तों बेलन से इस्टरह करने से क्या होता है जाला खाफ शुपाइल से सब्सक्री सब्सक्राइब की मशलीरय सब्सक्राइब शुटाइब की ओष्ड में हुआने बउलू नहीं जा है आदा घंटा फ्रीज में रखने के बाद भी इदम सॉफ्ट बन के तयार होता है दोस्तों अब बिल्कुल 10-15 मिन बन के तयार हो जाता है जिसे भी आप खिला होगे सब आपके तारीफ करेंगे क्योंकि बहुत ही ज्यादा स्वादिस्ट बन के तयार हो जाता है सिर्फ 2-3 ची स्वादिस्ट नर्म बर्फी बन के तयार हो जाती है अद्दस से पंदमेट जादा देड नहीं लगता है इस फेस्टिबल में आप जरूर बनाना अब बाहर का मिलावटी मिठाए मत खाना वह बिल्कुल अनहिल्दी होता है दोस्तों इसे मैं निकाल के देखा है इसे मैंने बटर पेपर पे मैंने ओयल लगाया था दोस्तों गिरीस कर दिया था देखिए कितना असानी से निकल जा रहा है कोई दिक्कत भी नहीं और बनाना भी इसको आसान है निकालना भी बहुत आसान है अब कितना सौट वहा देखिए इदम साइस शेप हर चीदम परफेक्ट हु आप इस फेस्टिवल में बना के अपने फैमली के सा इंजोआए करें बाहर का मिलावटी मिठाए बिल्कुल नले बिल्कुल अनहिल्दी होता है दोस्तों एक पिस में उठा के देखा रही हूं देखिए देखने में कितना स्वादिस्ट लग रहा है जितना देखनी में हो कितना दानेदार सौड बिल्कुल मुमें चाहते ही घुल जाने वाला बन के तयार हुआ है ओके दोस्तों अगर वीडियो पसंद आये तैसे लाइक एंड शेयर और हमारे चैनल पे नए हैं तो जरूर से सब्सक्राइब करिएगा मैं फिर मिलूंगी